नमस्कार, स्वागत है आप सभी का कार्यक्रम खेत खलिहान में। मैं हूं ज्योत्सना वाहल। किसान भाई बहनों, इस कार्यक्रम के जरिए हम आप तक खेती किसानी और पशुपालन के क्षेत्र में हो रही लगातार गतिविधियों और परिवर्तनों की जानकारी पहुंचाते हैं और आशा करते हैं इन तमाम जानकारियों का आप सभी लाभ भी उठा रहे होंगे। आज के इस कार्यक्रम में हम आपको जानकारी देंगे गोभी वर्गीय सब्जियों की खेती के बारे में और साथ ही बात होगी दलहनी फसलों में कीट नियंत्रण से संबंधित। तो आइए इन विषयों के साथ शुरू करते हैं हमारा आज का कार्यक्रम खेत खलिहान। तो आइए कार्यक्रम के पहले हिस्से में आपको जानकारी देते हैं गोभी वर्गीय सब्जियों की खेती के बारे में और इसके लिए ज़्यादा जानकारी लेने के लिए आज हम आ पहुंचे हैं भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान पूसा नई दिल्ली में और डॉक्टर प्रीतम कालिया भी हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर कालिया, बहुत बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम खेत खलिहान में।
धन्यवाद।
डॉक्टर कालिया, सबसे पहले आपसे जानेंगे अभी कौन कौन से वर्ग की फूल गोभी जो है वो खेतों में लगी है और किसानों को अभी उनमें कौन कौन से कृषि कार्य करने की आवश्यकता है।
फूल गोभी हमारे देश की एक प्रमुख सब्जी फसल है जो कि लगभग पूरे भारत में उगाई जाती है और अब इतनी हमारे पास नई किस्में भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान द्वारा ही विकसित की गई हैं, जिनके माध्यम से लगभग हम पूरे वर्ष भर फूल गोभी की खेती कर सकते हैं। और आपको यह बताना अनिवार्य है किसान भाइयों कि जो अगेती फसल है वो हमारी उसके लिए बिजाई बीज की जून महीने में उत्तरी भारतीय मैदानी क्षेत्रों में की जाती है तथा रोपाई जो है 45 दिन पुरानी पौध की जुलाई के अंत में की जानी चाहिए और जुलाई के अंत में पौध लगाने के पश्चात ये फूल तुड़ाई के लिए सितंबर अंत में या अक्टूबर के मध्य तक तैयार कर लेती हैं, जब किसान भाई अच्छी आय मार्केट में अपना प्रोडक्ट ले, ले, ले जाकर कर सकते हैं। तो ये तो बात होगी अगेती फसल की। उसके बाद मध्यम अगेती फसल आती है जिसकी रोपाई हमें अगस्त में करनी होती है, तुड़ाई नवंबर दिसंबर में होती है तथा मध्यम पछेते वर्ग में जो रोपाई हमें अक्टूबर में करनी होती है तथा उसकी जो तुड़ाई है वो दिसंबर जनवरी में की जाती है।
जी।
और उसके बाद आता पछेता वर्ग जिसकी फसल अभी खेत में लगी हुई है, इसकी रोपाई जो है वो नवंबर के या दिसंबर के महीने में की जाती है। तो जिन किसान भाइयों ने अभी पछेता वर्ग की रोपाई की है और लेट की है, कुछ लोग नवंबर में कर देते हैं तो उनकी फसल अभी तुड़ाई के लिए इसी महीने तैयार हो जाएगी। उन किसान भाइयों को सिर्फ ये देखना है कि किस आकार के फूल हैं जो उनको अच्छी आय मार्केट में दिला सकें, तो तुड़ाई के लिए उनको अधिक ध्यान देना है।
हम्म।
फूल गठे हुए होने चाहिए, खुले नहीं होने चाहिए। तो समय पे तुड़ाई करके, तुड़ाई जो है सायं के समय या सुबह
जी।
अगेता जो है सूर्य निकलने से पहले उसकी तुड़ाई करें तो आप साफ़ सुथरी फसल मार्केट में ले जाकर अच्छे दाम कमा सकते हैं। तो ये तो बात होगी उनकी जिन किसान भाइयों ने नवंबर में रोपाई कर दी है।
जी।
उसके पश्चात कई भाइयों ने दिसंबर में और पछेती फसल लेने के लिए अधिक आय के लिए की होगी, जैसे कि आप भी आप खेत में देख रहे हैं, और जनवरी में भी की होगी।
हम्म, हम्म। जी।
तो ये फसल अभी लगभग एक महीने की होगी है, जिसमें आपको जो अंतिम कार्य कृषि क्रिया है, जिसमें मिट्टी चढ़ाना और जो अंतिम नत्रजन की मात्रा है जो 30 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के हिसाब से आपको देनी है, जो यूरिया के माध्यम से दे सकते हैं या किसान खाद के माध्यम से दे सकते हैं, आ, उसकी आपको खेत में डालनी है, जिससे आपकी फूल जो है अच्छे बने, बड़े आकार के बने, जिससे आपको अच्छी पैदावार हो तथा अच्छा लाभ मिले।
जी। जी।
जहाँ तक तुड़ाई की बात है, जो कि इस फसल में जो अभी खेत में देख रहे हैं, जो मार्च के शुरू में पहले पखवाड़े में ये फसल तैयार होगी कटाई के लिए, तो तब तक आपको ये देखना है कि तुड़ाई आपके लिए अच्छी हो तथा अच्छे फूल हों, जिसे खुलने से पहले आपको फसल की तुड़ाई करनी है तथा मार्केट में अच्छे दाम कमाने हैं।
तो अभी हमने डॉक्टर कालिया से जाना कि कौन-कौन से वर्ग की फूल गोभी खेतों में लगी है और उनमें क्या कृषि कार्य की जरूरत है। लेकिन डॉक्टर कालिया, अभी आपने तुड़ाई से संबंधित तमाम जानकारियां जो है हमारे किसानों को दी, तो अभी आपसे यही जानेंगे कि तुड़ाई करते हुए फूल गोभी की कौन-कौन सी सावधानियां जो है वो किसानों को बरतने की आवश्यकता है।
जी, ये आपका प्रश्न बहुत अच्छा है, क्योंकि तुड़ाई के समय आपको और क्या-क्या सावधानियां देखनी है तुड़ाई के अतिरिक्त, तो उनके बारे में बहुत ही अनिवार्य बात है कि आप जब, ये तो बात हमने कर दी कि आपको साय के समय तुड़ाई करनी चाहिए, जब तापमान कम होता है, छाया होती है और सुबह सूर्य उदय होने से पहले आपको तुड़ाई करनी चाहिए, तब भी जो जो फूल हैं उनको जो विल्ट नहीं करते तथा वो उसी आकार में रहते हैं जब आप उसको मार्केट में ले जाते हैं तो आपको अच्छे दाम मिलते हैं।
हम्म। जी। जी।
और जब आप कटाई करते हैं तो ये है कि फूल के साथ कुछ उसका तने का पोर्शन भी तथा जो पत्ते भी साथ रखें, जिससे क्या होगा कि फूल तो एक बहुत ही नाजुक चीज़ है, जब आप उसको हैंडल करेंगे, तोड़ेंगे और हाथ से ट्रक पे लोड करेंगे सीधा, तो उनमें नुकसान हो सकता है, वो भद्दे हो सकते हैं तथा आपको कम दाम मिलेंगे।
हम्म, जी। जी बिल्कुल।
तो इसलिए पत्तों को साथ रखना, यदि यदि आप मार्केट में ले जाते समय खेत पे ही आप फूड फिल्म, जो प्लास्टिक फिल्म है तो उसे कवर कर लेते हैं तब तो ठीक है कि आप पत्ते नहीं चाहिए, लेकिन ज़्यादातर किसान भाई तो अपने टेंपो में लोड करके मार्केट में ले जाते हैं, तो उनको पत्तों को भी साथ रखना है जिससे फूल को कोई नुकसान ना पहुंचे। ये बहुत अनिवार्य सावधानी है जो किसान भाइयों को लेनी चाहिए। और कुछ लोग तो पत्तों का भी अपने खान पान में प्रयोग करते हैं, क्योंकि उनमें भी काफ़ी स्वास्थ्यवर्धक तत्व होते हैं। और जो भाई जो पैक करके फूल ले जाना चाहते हैं खेत से ही, उनको फूड फिल्म से जो उनको लपेट कर या उसके कवर करके ले जाना चाहिए।
जी। हम्म
तब आपका ये कि जो भी पत्ते हैं दूसरे डंठल बचे उसके आप खेत में ही कंपोस्ट बना सकते हैं तथा आपकी उर्वरा शक्ति अपनी मिट्टी की बढ़ा सकते हैं और खादों का कम उपयोग करना पड़ेगा यदि आप अब इन्हीं पत्तों से आप कंपोस्ट बनाते हैं तो।
जी। जी, तो अभी आपने तुड़ाई से संबंधित भी तमाम जानकारी हासिल की। डॉक्टर कालिया, अब आपसे जानेंगे कि तापमान में लगातार जो है वो वृद्धि हो रही है और इस बढ़ते तापमान की वजह से कई बार जो है हमारी फसलों में कीटों और बीमारियों का भी काफ़ी प्रकोप रहता है और किसानों को इससे काफ़ी परेशानी होती है। तो किस तरह कीटों और बीमारियों का जो है वो नियंत्रण कर सकते हैं किसान, जिससे उनकी फसल जो है वो ख़राब ना हो?
जैसे आपने बात की कि आप तापमान बढ़ रहा है, तो जैसे तापमान बढ़ना शुरू होता है तो बीमारियां भी प्रगति करती हैं और कीटों का भी प्रकोप बढ़ना शुरू हो जाता है।
जी।
तो गोभी वर्गीय फसलों में अधिकतर हमने देखा कि काला सड़न रोग एक है, उसकी प्रकोप ज़्यादा होता है।
हम्म
जब तापमान बढ़ता है तो ये एक बैक्टीरिया है जिसके कारण ये रोग फैलता है, तो उसका प्रकोप बढ़ जाता है और उससे क्या होता है कि पत्तों से कोने से पीला होना शुरू होता है और एक वी शेप जो मिड रिब की तरफ बनाता है, तो वो उस, उससे आकार का पता लग जाता है।
जी।
लेकिन उसको हम रोकथाम भी कर सकते हैं। एक तो ये कि अगली बार जिन किसान भाइयों ने खेती करनी हो इन वर्गीय फसलों की, तो अपना बीज की हॉट वाटर ट्रीटमेंट उपचार करें पहले, तो 50 डिग्री सेल्सियस के ऊपर पानी उबाल कर फिर उसको किनारे रख के उसमें जो बीज की बिजाई करनी उसको डाल दें तथा आधा घंटा तक उसको रहने के बाद उसको फिर सुखा लें छाया में।
हम्म हम्म।
तो ये एक हॉट वाटर ट्रीटमेंट है जिसमें अगर उसमें आपके बीज में बैक्टीरिया है तो वो नष्ट हो जाएगा। और उसके पश्चात भी जैसे आपकी फसल मान लो अभी है तो अभी तापमान बढ़ना शुरू हुआ, बीमारी का प्रकोप हो सकता है, तो उसके लिए एक एंटीबायोटिक है स्ट्रेप्टोसाइक्लिन और उसके साथ एक फफूंदनाशक भी है ब्लाइटॉक्स।
हम्म हम्म।
तो स्ट्रेप्टोसाइक्लिन की 6 ग्राम की पुड़िया आती है, तो उसको 60 लीटर पानी में घोलकर तथा ब्लाइटॉक्स की 2 ग्राम उसी 1 लीटर पानी के हिसाब से घोल बनाकर उसका आप छिड़काव कर सकते हैं।
जी।
यदि प्रकोप आपको लगता है कि ज़्यादा है, क्योंकि अभी तो प्रकोप शुरू नहीं हुआ है, टेम्परेचर बढ़ना शुरू हुआ है, तो एक आध स्प्रे से ही आप इसके इससे निजात पा सकते हैं।
जी।
और यदि कहीं लगे कि प्रकोप ज़्यादा बढ़ रहा है तो आप एक हफ्ते के एक सप्ताह के पश्चात फिर उसको आप दोबारा स्प्रे कर सकते हैं। सुंडी आती है पायरस ब्रासी की जिसको बोलते हैं, तो अभी आप अभी तो शुरू नहीं हुआ, लेकिन अभी सफ़ेद रंग की तितलियाँ इन फसलों के ऊपर मंडराना शुरू कर देंगी और वो संतरी रंग के अंडे पत्ते के पीछे देती हैं। तो किसान भाई तो खेत में घूमते ही रहते हैं, आपको लगे कि कहीं छुटपुट ऐसे अंडों का समूह पत्तों के पीछे है तो आप उनको वैसे ही मसल मसल सकते हैं। और जहाँ लगे कि प्रकोप बहुत अधिक है तो आप इंडॉक्सी कार्ब नाम एक कीटनाशक है जिसका आप एक मिलीलीटर प्रति लीटर पानी के हिसाब से घोल बनाकर उसका छिड़काव अभी से कर दें तो ये है कि अभी तो फसल में फूल बनना शुरू नहीं हुए हैं, तो और जब बनना शुरू हो जाएं और कटाई के एक सप्ताह पहले उसके पश्चात आपको कोई छिड़काव नहीं करना है, क्योंकि कीटनाशकों का फसल में असर हो सकता है और वो हमारे स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक हो सकती हैं।
तो अभी आपने जाना कि कौन-कौन से कीटों और बीमारियों का प्रकोप जो है वो आपकी गोभी वर्गीय सब्जियों में हो सकता है और आपने नियंत्रण किस प्रकार से करना है। डॉक्टर कालिया, पत्ता गोभी जो है इस वक्त काफ़ी खेतों में लगी है, हमारे बहुत से किसान भाइयों ने पत्ता गोभी की फसल जो है वो लगाई हुई है, तो इसमें अभी कौन-कौन से कृषि कार्य करने की ज़रूरत है?
पत्ता गोभी में भी एक तो अगेती किस्म आती है, जैसे गोल्डन एकड़ है और भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान का एक संकर किस्म है जिसको Pusa cabbage number hybrid number one करके जाना जाता है। वो तो अगेती तैयार होती है, उनको तो जुलाई में जनवरी मध्य तक उनकी कटाई हो जाती है। लेकिन बाकी जितनी भी किस्में हैं बंद गोभी की, वो मार्च महीने में या फरवरी के अंत में तैयार होती हैं कटाई के लिए। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ भी ये काफ़ी फसलें जो निजी संस्थानों द्वारा भी काफ़ी इसकी हाइब्रिड जो है वो प्रचलित किए गए हैं, तो किसान भाई ज़्यादातर उन्हीं की खेती करते हैं जो पछेते होते हैं अपनी तैयारी के लिए, कटाई के लिए।
जी।
तो उन उनकी अब ये स्थिति है कि उनमें भी किसान भाइयों को मिट्टी चढ़ानी है और जो अंतिम मात्रा नत्रजन की है उसको जो भी 30-35 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के हिसाब से आपको देनी है, तो उसको दे दें, क्योंकि अभी फूल बनना इनमें शुरू नहीं हुए, लेकिन अभी कुछ ही दिनों में ये इनका शुरू हो जाएगा और उसकी उत्थान शीघ्र से हो तो अच्छे फूल बने, अच्छे हेड बने, जिनको हेड ही बोलते हैं कैबेज में, तो वो तैयार होंगे तो आपको अच्छा लाभ मिलेगा मार्केट में।
हम्म। हम्म। लाभ मिलेगा।
और इसमें भी यह है कि इसमें तो जैसे फूल गोभी में हमने बात की कि उसका तो फूल होता है, पत्ते साथ होने चाहिए, लेकिन इसमें भी एक बाह्य पत्ते होते हैं जो गांठ में नहीं होते हैं, वैसे ही फैले रहते हैं, उनको आप खेत में ही काट कर तथा उसकी कंपोस्ट बना सकते हैं।
हम्म।
और इसमें तो फूल के हिसाब से कोई नुकसान नहीं होना था होता है, लेकिन इसका हेड फिर आप सीधे चाहे बोरियों में उसको बांध लें खेत में से ही, या फिर आप सीधे टेम्पो में लोड कर सकते हैं, तो इसमें वो नुकसानदायक बात नहीं होती। तो किसान भाई को यही इसमें ध्यान रखना है कि जो इसके बाह्य पत्ते हैं उनको निकाल कर खेत में ही रख लें, जिससे मार्केट में ले जाने से भी उनसे ज़्यादा वहाँ वेस्ट फैलता है, फिर उसको निकासी मुश्किल होती है। तो खेत में तो अच्छा है क्योंकि वो वहीं सड़ गल जाएगा और कंपोस्ट बन जाएगी तथा आपकी मिट्टी की उर्वरा भी बढ़ेगी।
डॉक्टर कालिया, आपसे आखिरी सवाल पूछेंगे। ब्रोकली जो है वो काफ़ी प्रचलित हो रही है किसानों में भी और उपभोक्ताओं में भी, तो जिन हमारे किसान भाइयों ने ब्रोकली की फसल अभी लगाई हुई है उनको कौन-कौन से कृषि कार्य करने की आवश्यकता है?
ब्रोकली गोभी वर्गीय वर्ग की एक बहुत ही महत्वपूर्ण फसल है जो कुछ ही वर्ष पहले हमारे देश में इसका उत्थान किया गया और निजी किस्में भी बनाई गई, जैसे कि ये जो ब्रोकली है इसको देश में मैंने ही शुरू किया था पचासी छियासी में। उसके बाद हमें जो पहली किस्म निकाली पालम समृद्धि करके, जो पालमपुर कृषि विश्वविद्यालय में जब मैं कार्यरत था वहाँ से निकाली थी, जो बहुत ही अच्छी किस्म है। और जो किसान भाई अब इसकी तरफ रुझान किसान भाइयों का भी बढ़ रहा है तथा जो उपभोक्ता है उनका भी रुझान बढ़ रहा है, क्योंकि अब उनको जानकारी हो रही है कि एक ऐसी फसल है जिसमें बहुत ही स्वास्थ्यवर्धक तत्व हैं, तो एंटी कैंसरस तत्व हैं जो इसमें भरपूर हैं और इसके कारण इनका इसका उपयोग हमारे आहार में, आहार को संतुलित बनाने में बहुत ज़्यादा होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
और इस कारण हम हमेशा कहते हैं कि हमारे देहात में भी लोगों को जो रोटी जो अपने डाइट में है वो उसको कम करना चाहिए और सब्जियों को बढ़ोतरी देनी चाहिए यदि यदि हमें स्वस्थ रहना है। लेकिन गोभी वर्ग में ब्रोकली एक बहुत ही महत्वपूर्ण फसल है जिसकी खेती हमें करनी चाहिए और हमने अपनी ही किस्में बनाई हैं जिनको करके किसान भाइयों को कम लागत पे बीज मिल जाता है तथा लाभ उनको अधिक हो रहा है। तो उसमें ये बात है कि किसान वैसे तो ब्रोकली की खेती आप भारतीय उत्तरी मैदानी क्षेत्रों में भी मध्य सितंबर से शुरू कर सकते हैं। इसकी बिजाई और रोपाई अक्टूबर से शुरू करके आप अभी तक कर सकते हैं। तो अभी किसान भाइयों ने जिन्होंने पछेती फसल लगाई है कि आप पछेती फसल उपभोक्ताओं को उपलब्ध कराएंगे, तो वो उन किसान भाइयों को भी ये देखना कि ये फसल तो अब फूल की तरफ जा रही है, तो क्योंकि जो पछेती लगाई है उसमें फूलों का आकार उतना तो नहीं होगा जो आपने अक्टूबर और नवंबर में लगाई होगी, क्योंकि अब तापमान बढ़ोतरी के कारण इसमें इसके फूल खुलने की स्थिति में जल्दी चले जाते हैं।
जी। हम्म।
तो जो छोटा आकार भी दो सौ ढाई सौ ग्राम का बनता है, उसी आकार में जब फूल गठित हों तथा अभी खुले ना हों उस स्टेज में उनको काटें तथा मार्केट में ले जाएं तो आपको अच्छा लाभ मिलेगा।
जी। तो प्रीतम कालिया जी, इस तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो डॉक्टर कालिया से आज हमने तमाम जानकारी हासिल की गोभी वर्गीय सब्जियों की खेती के बारे में, बढ़ते तापमान को देखते हुए किस प्रकार से कीटों और बीमारियों का नियंत्रण हम कर सकते हैं जिससे हमारी गोभी की जो फसल है किसानों की वो ख़राब ना हो, उसके बारे में भी जानकारी हासिल की। जिन किसान भाई बहनों ने पत्ता गोभी लगाई हुई है उसमें क्या कृषि कार्य करने की आवश्यकता है, और साथ ही जिन्होंने ब्रोकली की फसल ली हुई है उनको कौन-कौन से कृषि कार्य करने की आवश्यकता है अभी फ़िलहाल फसल में, इन तमाम जानकारियों पर आज हमने डाली नज़र। तो अभी कार्यक्रम में फिलहाल वक्त हो चला है यहाँ एक छोटे से ब्रेक का, आप कहीं मत जाइए और देखते रहिए हमारा कार्यक्रम खेत खलिहान।
बीमारियों से कैसे बचेगी फसल? मवेशियों की मुश्किलों का क्या है हल? कहां से लाएं बीज? कितनी लगेगी खाद? किसानों के हर फोन का विशेषज्ञ देंगे जवाब। देखिए हेलो किसान, सोमवार से शुक्रवार शाम छह बजे।
कहाँ चलेगी शीतलहर? कहाँ पड़ेगी बर्फ? किधर गरजेंगे बादल? कहाँ खिलेगी धूप? किस इलाके पर है तूफान का साया? और कैसे करें खेती? मौसम के बदलते मिजाज में देखिए मौसम खबर रोजाना सुबह साढ़े आठ बजे और साढ़े दस बजे DD Kisan पर।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है कार्यक्रम खेत खलिहान में। तो अब आइए कार्यक्रम के इस भाग में आपको जानकारी देते हैं दलहनी फसलों में कीट नियंत्रण से संबंधित। इस वक्त चना एक प्रमुख दलहनी फसल है जो खेतों में लगी है। तो आइए इसके बारे में तमाम जानकारी हासिल करें और जानकारी देने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सागर। डॉक्टर सागर, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम में। डॉक्टर सागर, सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे कि इस वक्त चने की स्थिति क्या है और इसमें लगने वाले कीट कौन-कौन से हैं?
ठीक है। चने एक महत्वपूर्ण दलहन फसल है। इसको दुनिया में 14 मिलियन हेक्टेयर में पैदावार किया जाता है और भारत में इस चने को दलहन का राजा माना जाता है और चने भारत में ज़्यादा पैदावार करने वाला देश है और उपभोग करने वाला देश है। और चने में ज़्यादातर आधा से ज़्यादा डज़न का कीट आता है। उसमें ऐसा है कि फलीभेदक कीट है, तंबाकू की सुंडी है, कटुआ कीट है, स्पोडोप्टेरा एक्सिगुआ है और सेमी लूपर है। इसके अलावा दो तीन भंडार कीट भी है। इसमें ये सारे कीटों में प्रमुख कीट है फलीभेदक कीट।
जी, तो एक एक करके इन तमाम कीटों के बारे में आपसे जानकारी लेंगे। सबसे पहले बात करते हैं फली भेदक कीट के बारे में। जैसे आपने बताया इसका प्रकोप ज़्यादा रहता है फली भेदक का, तो इसकी पहचान किसान किस प्रकार से कर सकते हैं, दिखने में ये कैसा होता है और ये फसल को क्या-क्या नुकसान पहुंचाता है?
ओके। ये फलीभेदक कीट एवं ग्राम ग्राम पॉट बोरर एवं हेलिकोर्पा भी कहा जाता है और ये बहुभक्षी कीट है। ये चने के अलावा 190 क्रॉपों में इसका नुकसान पहुंच जाता है और इस कीट में चार अवस्था होता है, एक अंडा अवस्था, एक सुंडी अवस्था, कोशा अवस्था और वयस्क अवस्था। ये अंडा अवस्था दो से चार दिन का अवधि होता है और सुंडी अवस्था तेरह तेरह से उन्नीस दिन का अवधि होता है और कोशा अवस्था आठ से पंद्रह दिन का अवधि होता है और वयस्क अवस्था तीस से दस दिन होता है। ये जो अडल्ट और वयस्क अवस्था अंडा देता है।
जी।
ये अंडा देने के बाद ये जो सुंडिया, इससे अंडे से आने वाले सुंडिया, जो प्राथमिक सुंडिया पत्ती को कहा जाता है और बाद वाला सुंडियों फली को खाता है।
हम्म। जी।
इसका पहचानने का तरीका है, ये सुंडी का शरीर आधा भाग फली के अंदर जाता है एवं शेष भाग बाहर रहता है।
हम्म। हम्म।
और इस सुंडी का कई तरह का रंग होता है, हरे रंग से बुरे रंग का होता है।
कटुआ रोग की भी आपने बात की थी, कटुआ कीट की, तो कटुआ कीट की क्या पहचान होती है, किसान कैसे उसे पहचान सकते हैं, दिखने में कैसा होता है और ये फसल को, चने की फसल को कैसे नुकसान पहुंचाता है?
ये कटुआ कीट ऐसा है कि ये कटुआ कीट उत्तर भारत में इसका ज़्यादा पाया जाता है। जहाँ बारिश के मौसम में ज़्यादा पानी रुक जाता है ना, उस जगह में इसका प्रकोप ज़्यादा होता है। इस कीट में सुंडिया ही ये प्रकोप करने वाला अवस्था है। इस कीट का सुंडिया काला बुरे रंग का होता है और इसका सिर लाल रंग का होती है और इसको चूनने पर ये गोलाकार आकार बना लेती है और ये वाला कीट का सुंडी दिन में छुपकर रहता है और शाम में बाहर आकर चने फसल को नुकसान पहुंचाता है। ये वाला सुंडी जो मुलायम पौधों को जड़ से काट देती है।
तो अभी आपने हमें जानकारी दी फली भेदक कीट के बारे में, कैसा होता है, उसकी पहचान क्या है, कटुआ कीट के बारे में आपने जानकारी दी। एक कीट का आपने और नाम लिया था स्पोडोप्टेरा एक्सिक्यूआ, वो दिखने में कैसा होता है, किसान कैसे उसकी पहचान करें और वो चने की फसल को किस तरह से नुकसान पहुंचाता है?
ये स्पोडोप्टेरा एक्सिगुआ ये कीट है, पहले उत्तर भारत में पाया जाता था, लेकिन इन दिनों में इस कीट का नुकसान अभी दक्षिण भारत में भी पाया जा रहा है। ये चने के अलावा धान, तंबाकू, टमाटर, मक्का इत्यादि फसलों में नुकसान पहुंचता है और इस कीट का सुंडिया है हरे रंग का दिखता है और इस कीट का सुंडिया प्राथमिक सुंडिया जो होता है ना वो इकट्ठा रहता है और जो बाद वाला सुंडिया है ना वो खेत में बिखर जाता है और ये जो प्राथमिक अवस्था का सुंडिया पत्तियों को पेपर जैसा खाकर बना लेती है, लेकिन वो जो बाद वाला सुंडिया, बड़े वाला सुंडिया है वो पत्तों को और विकासशील तनों को और फल और विकासशील बीजों को खाता है।
जी, तो अभी आपने हमें तमाम कीटों के बारे में जो जानकारी दे दी, लेकिन इसका नियंत्रण करना बहुत ज़रूरी है जिससे ये फसल को नुकसान ना पहुंचा पाए। तो किसान किस प्रकार से इन कीटों का नियंत्रण कर सकते हैं?
चेन्नई में आ, मैं पहले ही बोला था ये मेजर कीट है, फलीबेदा कीट है, कटुआ कीट है और स्पोडोप्टेरा एक्सिगुआ कीट है।
स्पोडोप्टेरा एग्जीक्यूआ।
ये इसके अलावा और तीन चार कीट है। इसकी इकट्ठा मैं एक एकात्मिक कीट प्रबंधन का बारे में बताना चाहता हूँ।
जी।
चने को समय पर बुआई करना और खेतों में जगह जगह पर चिड़ियों का अड्डा लगाना, जिसको हम कहते हैं बर्ड पर्च।
हम्म।
ये जो लगाने से क्या होगा, जो चिड़ियों को और पक्षियों को ये जगह मिल जाएगा। ये खेत में आने वाले चिड़ियों और पक्षियों जो खेत में रहता है ना, वो कीटों का सुंडियों को खा सकता है।
जी। जी।
और कटुआ कीट का रोकथाम करने के लिए कोरिएंडर एवं लिनसीड एवं रबी ज्वार इत्यादि अंतर फसलों का प्रयोग करना है।
जी।
और फली भेदक कीट, स्पोडोप्टेरा एक्सिगुआ, कटुआ कीट और तंबाकू की सुंडी का निगरानी के लिए फेरोमोन ट्रैप का इस्तेमाल करना है।
जी।
इसका रेट ऑफ रिकमेंडेशन है कि एक हेक्टेयर में पाँच के हिसाब से लगाना है।
हम्म।
इससे क्या होगा, जो भी नरकीट होगा, इस वयस्क का नरकीट होगा जो इसमें ट्रैप हो जाएगा, ये नरकीट मादा कीट को नहीं मिलेगा, इसके वजह से उसका संतति वृद्धि नहीं होगा।
जी। जी। हम्म। हम्म।
और इसके अलावा ये इंसेक्टिसाइड्स का भी, कीटनाशकों का भी इस्तेमाल करना है। ये इंसेक्टिसाइड्स का इस्तेमाल कब करना है कि जब इंसेक्ट्स का आर्थिक दलहन स्तर जब पहुंचता है ना, तब इसका इंसेक्टिसाइड्स का इस्तेमाल करना है।
जी।
Central insecticide board and registration committee सिफारिश किए हुए ये जो इंसेक्टिसाइड्स है इसको ही यूज़ करना है।
जी। हम्म। तो डॉक्टर सागर, आप यहाँ पर आए, इतना समय दिया और इतनी अच्छी जानकारी हमारे दर्शकों तक पहुंचाई, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you madam.
तो अभी आपने जानकारी हासिल की दलहनी फसल में कीट नियंत्रण से संबंधित। जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया, इस वक्त एक चना एक दलहनी फसल ऐसी है जो किसानों के खेतों में खड़ी है और उसमें बहुत से कीटों का प्रकोप रहता है, चाहे वो फली बेदक कीट हो या कटुआ कीट हो या फिर वो स्पोडोप्टेरा एक्सिग्युआ हो। डॉक्टर सागर ने तमाम कीटों की पहचान बताई आपको और कैसे नियंत्रण करना है उसके बारे में भी जानकारी दी। और साथ ही आज के इस कार्यक्रम में हमने आपको बताया गोभी वर्गीय सब्जियों की खेती के बारे में। तो आज के खेत खलिहान कार्यक्रम के इस अंक में केवल इतना ही। अगले अंक में फिर होगी आपसे मुलाकात कुछ और महत्वपूर्ण जानकारियों के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए Doordarshan Kisan. नमस्कार।